Hello everyone, welcome back to colour of threads. आज की इस वीडियो में आप Straight Plazo के लिए बॉडी मेजरमेंट लेना सीखेंगे और उस बॉडी मेजरमेंट की हेल्प से हम plazo ki cutting और स्टिचिंग करना सीखेंगे।
तो
Straight Plazo बनाने के लिए हमें चार बॉडी मेजरमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं आपको खुद से प्लाजो का मेजरमेंट लेना सिखा रही हूँ। तो सबसे पहले हम लेंथ मेजर करेंगे। हम चाहे किसी भी तरह की प्लाजो बना रहे हो, चाहे वो Straight Plazo हो चाहे पैंट प्लाजो, सबसे पहले उसका हमें लेंथ मेजर करना है। तो जब भी आपको खुद का मेजरमेंट लेना है तो मेजरमेंट टेप की जो प्लेट वाली साइड रहेगी वो आपको नीचे की तरफ रखनी है इस तरह से, और प्लाजो की लेंथ आपको हमेशा साइड से लेनी है इस तरह से। और आपको बिल्कुल स्ट्रेट खड़ा होना, बिल्कुल भी लेग को बेंड नहीं करना है। जितना भी आपको लेंथ चाहिए आपको देखना है। इस तरह से बिल्कुल सीधा खड़े रहेंगे। और प्लाजो की लेंथ आपको चेक करनी है कितने इंच की आपकी लेंथ आ रही है। तो मेरी प्लाजो की लेंथ यहाँ पर आ रही है थर्टी एट इंचेस की, तो यहाँ पर मैं थर्टी एट इंचेस की प्लाजो रेडी करूँगी। तो जैसे मैंने खुद का प्लाजो की लेंथ का मेजरमेंट किया है उसी तरह से आपको भी लेंथ का मेजरमेंट लेना है। इसके बाद हम बेल्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो बेल्ट मेजर करने के लिए आपको इस तरह से मेजरमेंट लेना है। ओके, यहाँ पर आपकी लेंथ आ रही है, थोड़ा सा आप ऊपर की तरफ रख सकते हो।
तो यहाँ
पर मेरा मेजरमेंट आ रहा है, ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना और ज़्यादा लूज़ भी नहीं रखेंगे मेजरमेंट टेप को, इस तरह से रखेंगे। ये देखिए, तो मेरी यहाँ पर बेल्ट का साइज़ आ रहा है थर्टी, तो थर्टी इंच की मेरी बेल्ट रेडी होगी। इसके बाद हम हिप का मेजरमेंट लेंगे इस तरह से। ये देखिए, आपको हिप का मेजरमेंट लेना है। तो मेरा हिप मेजरमेंट आ रहा है थर्टी सिक्स, ना ज़्यादा टाइट रखेंगे और ना ही ज़्यादा लूज़। इस तरह से हम तीन बॉडी मेजरमेंट ले चुके हैं। तो सबसे पहले हमें लेंथ का मेजरमेंट लेना है, उसके बाद हम बेल्ट का मेजरमेंट लेंगे और उसके बाद हमें अपने हिप का मेजरमेंट लेना है। इसके बाद हम थाई मेजरमेंट लेंगे। इस तरह से हमें थाई का मेजरमेंट लेना है। अगर मैं इसे टाइट रख रही हूँ, ये आ रहा है ना ट्वेंटी टू इंचेस, तो हमें यहाँ पर कंफर्टेबल लूज़ चाहिए इस तरह से। तो इसे मैं ट्वेंटी फोर इंचेस पर रखूँगी इस तरह से। आपको इस तरह से खुद चेक करना है कितना लूज़ आपको प्लाजो चाहिए, कितना टाइट आपका प्लाजो होगा। यहाँ पर हम पैंट प्लाजो का मेजरमेंट लेते हैं तो उसको थोड़ा टाइट लेते हैं। तो हम Straight Plazo बना रहे हैं तो यहाँ पर थाई मेजरमेंट को थोड़ा सा लूज़ रखेंगे क्योंकि हम Straight Plazo बना रहे हैं। यहाँ पर मैं इसे रखूँगी ट्वेंटी फोर इंचेस पर। ये देखिए कितना लूज़ यहाँ पर आ रहा है ट्वेंटी फोर इंचेस पर। इसी तरह से जितना भी आपको लूज़ चाहिए उसी हिसाब से आप यहाँ पर अपना मेजरमेंट ले सकते हैं। इसी तरह से आप यहाँ पर बैठ के देख सकते हैं कि बैठने के बाद यहाँ से आपको टाइट तो नहीं लग रहा। अब देखेंगे प्लाजो की बॉटम लूजिंग कितनी लेनी है। तो बॉटम लूजिंग देखिए, तो खुद का मेजरमेंट ले पाना थोड़ा मुश्किल हो। तो नॉर्मली हम Straight Plazo के ऊपर मोहरी का मेजरमेंट ले आठ इंच रख सकते हैं या नौ इंच रख सकते हैं। उससे ज़्यादा लेंगे तो वो एक प्लाजो एक फ्लेरी सा लुक देगा, इस तरह से आएगा। तो एक स्ट्रेट लुक देने के लिए प्लाजो की मोहरी को हम थोड़ा सा लूज़ रखेंगे।
तो जैसे मैंने खुद का बॉडी मेजरमेंट लिया है, उसी तरह से आप खुद का बॉडी मेजरमेंट लेके प्लाजो को बहुत ही आसानी से रेडी कर सकते हो। तो अब हम फैब्रिक के ऊपर plazo ki cutting और स्टिचिंग देखेंगे।
प्लाजो रेडी करने के लिए मैंने दो मीटर का फैब्रिक लिया है। अगर आपकी लेंथ 38 प्लस है तो आपको मैक्सिमम सवा दो मीटर फैब्रिक की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले हम फ्रंट पैनल कट करेंगे, जिसके लिए फैब्रिक की खुले वाली साइड अपनी तरफ रखेंगे। अब यहाँ पर कपड़े को सीधा करने के लिए एक लाइन ड्रॉ करें। ये प्लाजो हम बेल्ट के साथ रेडी करेंगे, जिसके बैक पर हाफ इलास्टिक और हाफ एरिया में बेल्ट आएगी। अब रेडी लेंथ की मार्किंग करने के लिए एक इंच बेल्ट का छोड़ के अपनी रेडी लेंथ के लिए मार्किंग करेंगे। मेरी रेडी लेंथ थी 38 इंचेस, तो 38 इंच पर मैंने मार्किंग की है। अब बॉटम फोल्डिंग के लिए 1.5 इंच पर एक और मार्किंग करेंगे इस तरह से। अब इन दोनों मार्किंग के ऊपर पहले सीधी लाइंस ड्रॉ करें। इस तरह से दोनों मार्किंग के ऊपर पहले सीधी लाइंस ड्रॉ करें। और फैब्रिक की जो किनारे वाली साइड है इसे आप पहले ही कट करके निकाल दें या फिर इस पर इस तरह एक लाइन ड्रॉ कर दें। और ये हमारा जो किनारी वाला फैब्रिक है ये कटिंग में जाएगा, इसे हम मेजरमेंट में ऐड नहीं करेंगे। अब यहाँ पर हमें मार्किंग करनी है। यहाँ पर मार्किंग करने के लिए जो भी हमारा हिप मेजरमेंट था उसका वन फोर्थ पार्ट करेंगे। मेरा हिप मेजरमेंट था 36 इंच, उसका वन फोर्थ पार्ट होगा 9 इंच। अब इस मार्किंग से 0.75 इंच पर एक और मार्किंग करेंगे स्टिचिंग मार्जिन के लिए। और देखिए ये प्लाजो हम बना रहे हैं हाफ बेल्ट के साथ। यहाँ पर दो कंडीशन और है। अगर आपको इसी प्लाजो के ऊपर डार्ट भी बनानी है तो डार्ट के लिए आपको 1.5 इंच यहाँ से एक्स्ट्रा लेना है। इस तरह से हम यहाँ पर डार्ट बनाएंगे तो यहाँ से हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है 1.5 इंच का। और अगर आपको यही प्लाजो फुल इलास्टिक के साथ रेडी करना है तो भी आपको 1.5 इंच का ही एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है। और मैं ये प्लाजो बना रही हूँ हाफ इलास्टिक के साथ, इसीलिए मैंने 1.5 इंच का एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है। तो मार्जिन ऐड करने के बाद चेक करें ये मार्किंग कितने इंच पर आ रही है, तो मेरी मार्किंग आ रही है पौने दस इंच पर। तो यही मार्किंग हम इस तरह से क्रॉच लेंथ के लिए करेंगे पौने दस इंच पर। अब यहाँ से जो भी हमारी मार्किंग है इसी मार्किंग को इस वाली लाइन के सामने भी इस तरह से मार्क करेंगे। यहाँ पर सीधी लाइन ड्रॉ कर दें। अब यहाँ पर थाई मेजरमेंट मार्क करेंगे। तो मैंने लूजिंग के साथ जो थाई मेजरमेंट लिया था वो था 24 इंचेस का। अब जितना भी आपका थाई मेजरमेंट होगा उसका हाफ कर लें। तो मेरा 24 इंचेस था जिसका हाफ होगा 12 इंचेस, तो 12 इंचेस पर मैंने मार्क करा है। अब यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें, ये प्लाजो मेरा स्मॉल साइज़ का है। अगर आप एल साइज़ के लिए, मीडियम साइज़ के लिए या एक्सेल साइज़ के लिए बना रहे हो तो थाई मेजरमेंट में यहाँ पर हाफ इंच प्लस करके मार्क करें। अब कर्व स्केल को लेंगे और यहाँ पर क्रॉच की इस तरह से गुलाई देंगे। ये स्केल आपको इजीली ऑफलाइन भी मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी इसका मैंने लिंक ऐड कर दिया है। अगर किसी को ऑफलाइन नहीं मिलता तो आप लिंक से परचेज़ कर सकते हैं। अब जितना भी आपका थाई मेजरमेंट है उसका सेंटर मार्क करेंगे इस तरह से। तो मेरी सेंटर मार्किंग आई है सिक्स इंच पर। अब ये सिक्स इंच वाली मार्किंग हम इस तरह से कमर वाली साइड पर भी करेंगे।
और अगर आप डार्ट वाला प्लाजो बना रहे हो तो इस सेंटर मार्किंग के ऊपर आपको डार्ट के लिए मार्किंग करनी है। अब सेम सिक्स इंच वाली मार्किंग हम बॉटम मार्किंग के ऊपर भी करेंगे। प्लाजो की बॉटम लूजिंग मैं रखूँगी एट इंच, एट इंच का हाफ होगा फोर इंच। सेंटर मार्किंग से दोनों तरफ फोर फोर इंच पर इस तरह से मार्क करें। प्लाजो की बॉटम लूजिंग आप नौ इंच या दस इंच भी ले सकते हो। आजकल ज़्यादा ट्रेंडिंग में आठ या नौ इंच का बॉटम लूजिंग चल रहा है। अब कर्व स्केल के साथ क्रॉच मार्किंग को बॉटम वाली मार्किंग के साथ जोड़ देंगे। इसी तरह से दूसरी साइड की भी मार्किंग को भी जोड़ दें। स्केल को इस तरह से घुमा के यहाँ पर भी गुलाई देंगे ताकि यहाँ से कॉर्नर ना बने, इस तरह से। तो यहाँ से मार्किंग थोड़ी सी अंदर की तरफ चलेगी। हम बाहर वाली मार्किंग के ऊपर इस वाली लाइन के ऊपर ही इसे कट करेंगे। तो ये हमारे फ्रंट पैनल की मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब इस मार्किंग के ऊपर से कट कर लेंगे। अब बाकी के कपड़े के ऊपर हम बैक वाले पैनल को कट करेंगे। कपड़े की साइड फैब्रिक को कट करके सीधा कर लें। और ये जो साइड फैब्रिक है यहाँ से आप पॉकेट और बेल्ट इजीली रेडी कर सकते हो। बैक पैनल के लिए फैब्रिक को इस तरह से डबल फोल्ड करके रखेंगे। अब इसके ऊपर फ्रंट वाले पैनल को अच्छे से सेट कर लें। बैक वाला पैनल फ्रंट वाले पैनल से थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेंगे। सबसे पहले क्रॉच एरिया पर एक सीधी लाइन ड्रॉ करें। अब बैक वाले पैनल को हम टू इंच यहाँ से एक्स्ट्रा लेंगे, तो यहाँ पर टू इंच पर मार्क करेंगे। और मीडियम और एल साइज़ के लिए ये मार्किंग आपको 2.5 इंच पर करनी है और उससे हैवी साइज़ के लिए आपको पौने तीन इंच पर ये मार्किंग लेनी है। फ्रंट पैनल के बराबर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर दें। अब जो बैक वाला पैनल है यहाँ से हम 1.5 इंच एक्स्ट्रा लेंगे स्मॉल साइज़ के लिए, और मीडियम और एल साइज़ के लिए ये मार्किंग आपको 2.5 इंच पर करनी है और एक्सएल या 2XL size के लिए ये मार्किंग आपको 3 इंच पर करनी है। और अलग अलग साइजेस पर जो भी मार्किंग आएगी वो मैंने स्क्रीन पर भी मेंशन कर दिया है, आप उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ से वन इंच पर मार्क करेंगे स्मॉल साइज़ के लिए, एम या एल साइज़ के लिए यहाँ पर टू इंच पर मार्क करेंगे और एक्सेल साइज़ पर ये मार्किंग आपकी 2.5 इंच पर आएगी। बॉटम साइड पर वन इंच पर मार्किंग करेंगे। सभी साइजेस में ये मार्किंग आपकी वन इंच पर ही आएगी। अब क्रॉच वाली मार्किंग को बॉटम मार्किंग के साथ हम इस तरह से जोड़ देंगे स्केल की हेल्प से। अब यहाँ पर कर्व स्केल को इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर बैक क्रॉच की गुलाई देंगे इस तरह से। बैक वाला पैनल जो 1.5 इंच एक्स्ट्रा लिया है, इस वाली मार्किंग को यहाँ कॉर्नर पर तिरछा जोड़ेंगे। यहाँ पर आपको कर्व स्केल का यूज़ करना है। तो ये हमारे बैक पैनल की भी मार्किंग हो चुकी है। अब इसे बाहर वाली मार्किंग के ऊपर कट करेंगे। तो कटिंग के बाद देखते हैं इसकी स्टिचिंग कैसे करनी है। तो स्टिचिंग काफ़ी आसान है। सबसे पहले क्रॉच स्टिच करेंगे यहाँ से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए। अब इस पर हम देखेंगे पॉकेट कैसे अटैच करनी है। तो पॉकेट अटैच करने के लिए मैंने फ्रंट वाले पैनल को लिया है। फ्रंट वाले पैनल को इस तरह से सीधा करके रखेंगे।
तो मुझे सिर्फ राइट साइड पर ही पॉकेट चाहिए, आप चाहे तो दोनों तरफ भी पॉकेट अटैच कर सकते हैं। पॉकेट रेडी करने के लिए 14 बाई 14 इंच का एक स्क्वायर फैब्रिक पीस लेंगे। ये फैब्रिक की रॉन्ग वाली साइड है। अब फ्रंट वाले पैनल को सीधा रखेंगे। सीधी वाली साइड पर हम पॉकेट अटैच करेंगे। ये उल्टी साइड है। प्लाजो और फैब्रिक की राइट साइड को फेस करते हुए रखें इस तरह से। सबसे पहले ऊपर वाली साइड पर टू इंच पर मार्क करेंगे। अब इस मार्किंग के आगे की तरफ पॉकेट ओपनिंग के लिए मार्क करेंगे सिक्स इंच पर, और हेल्दी साइज़ के लिए ये मार्किंग आप सिक्स पॉइंट फाइव इंच या सेवन इंच पर भी ले सकते हैं। यहाँ से हाफ इंच लेंगे और यहाँ से भी आधा इंच का मार्जिन लेते हुए यहाँ पर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे इस तरह से। अब इस मार्किंग के ऊपर बारीक बखिए से स्टिच कर दें। स्टिच लगने के बाद अंदर की तरफ जो कॉर्नर है, कॉर्नर के ऊपर इस तरह से बिल्कुल ध्यान से कट लगाएं, सिलाई कटनी नहीं चाहिए। अब इसे अंदर वाली साइड पर फोल्ड करेंगे, कॉर्नर को अच्छे से बाहर की तरफ निकालेंगे, फिर इसे अच्छे से आयरन करें। इसके बाद जहाँ पर हमने फोल्डिंग की है, फोल्डिंग के बिल्कुल साथ साथ इस पर टॉप स्टिच कर दें। अब पॉकेट फैब्रिक को राइट साइड पर फोल्ड करेंगे, खुले वाली साइड पर इस तरह से हल्की सी गोलाई देंगे स्केल के साथ। अब यहाँ से इसे कट कर देंगे। अब इस पर स्टिचिंग करने के लिए इसे उल्टी साइड पर फोल्ड करें। अब नीचे वाली साइड पर जहाँ पर हमने गोलाई दी थी, यहाँ से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए इस पर इस तरह से स्टिच कर देंगे। यहाँ पर आपको डबल स्टिच करना है। स्टिचिंग के बाद पॉकेट को पलट के सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद यहाँ पर टॉप स्टिच भी लगा सकते हैं इस तरह से। अब इस पॉकेट को अंदर वाली साइड यानी कि उल्टी साइड पर फोल्ड करेंगे ऐसे। अभी देखिए यहाँ से पॉकेट हमारी अटैच नहीं हुई। यहाँ पर इसे अटैच करने के लिए पहले मैंने इसे पिन के साथ सिक्योर कर लिया है। अब यहाँ से स्टिच को शुरू करते हुए यहाँ तक स्टिच लगाएंगे। ये देखिए स्टिच लगने के बाद ये पॉकेट हमारी बिल्कुल अटैच हो चुकी है। अब इस पर हम बेल्ट रेडी करेंगे। बेल्ट रेडी करने के लिए एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर मैंने फ्यूज़ पेपर को पेस्ट करके एक फैब्रिक पट्टी कट की है, जिसकी विड्थ मैंने ली है थ्री इंच की। इससे हम एक इंच चौड़ी बेल्ट रेडी करेंगे। इस पट्टी को ओपन करके फ्रंट पैनल के नीचे रखेंगे कुछ इस तरह से। अब यहाँ से हम आधा इंच का मार्जिन लेते हुए इस पट्टी को अटैच करेंगे। स्टिच लगने के बाद इसे राइट साइड पर इस तरह से टर्न करेंगे। यहाँ से आधा इंच पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करें और पट्टी के बिल्कुल किनारे किनारे स्टिच लगाते हुए इस तरह से बेल्ट को रेडी करें। फ्रंट बेल्ट रेडी हो चुकी है। अब हम बैक पल्ले के ऊपर इलास्टिक अटैच करेंगे। इसके लिए बैक वाले पैनल को सीधा करके रखेंगे। इस पर भी हम तीन इंच चौड़ी फैब्रिक पट्टी अटैच करेंगे।
फैब्रिक पट्टी को पैनल के राइट साइड पर रखेंगे और यहाँ से आधा इंच का फैब्रिक मार्जिन लेते हुए इस पट्टी को अटैच कर दें। अब इलास्टिक की लेंथ निकालने के लिए जो भी आपका बेल्ट साइज़ था वो पहले उसे हाफ करें, फिर उसमें से थ्री इंच कम करके इलास्टिक की लेंथ लें। जैसे मेरा बेल्ट साइज़ था थर्टी, उसका हाफ होगा फिफ्टीन, उसमें से मैंने तीन इंच कम किए तो ट्वेल्व इंच लेंथ में मैंने इलास्टिक ली है। इस इलास्टिक को फैब्रिक पट्टी के ऊपर दोनों तरफ इस तरह से स्टिच करेंगे। दोनों तरफ स्टिच लगने के बाद एक्स्ट्रा पट्टी को इस तरह से डबल फोल्ड करें। फोल्डिंग करने के बाद बिल्कुल किनारे किनारे स्टिच लगाते हुए इस तरह से इलास्टिक को रेडी कर दें। इलास्टिक लगने के बाद अब दोनों पैनल को अटैच करेंगे। बैक पैनल को नीचे की तरफ रखेंगे, इसके ऊपर फ्रंट वाला पैनल रखेंगे। अब दोनों साइड से 0.75 इंच का स्टिचिंग मार्जिन लेते हुए स्टिच लगा के इन दोनों पैनल को अटैच कर दें। अब बॉटम साइड से जो हमने फोल्डिंग के लिए फैब्रिक लिया था उसे हमने इस तरह से डबल फोल्ड करके पहले आयरन के साथ फोल्ड करा है। अब इस फोल्डिंग पर हम स्टिच लगा के इसे सिक्योर कर देंगे। अब दोनों पैनल को बराबर करेंगे और फाइनल स्टिचिंग करने के लिए ध्यान रखें दोनों क्रॉच बिल्कुल आमने सामने होने चाहिए। अब इस पर स्टिच लगा के प्लाजो को रेडी कर देंगे। सो फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही। ये प्लाजो का फाइनल लुक है। ये वीडियो आपको कैसी लगी लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं।